नमस्कार, Arunachal Samachar में आपका स्वागत है। मैं हूं शोभा। आइए बुलेटिन में सबसे पहले देखते हैं मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, भारतीय उद्योग की क्षमता और प्रतिबद्धता को दुनिया को दिखाने का यह सही समय। कहा, अब विश्व तेजी से बढ़ रहा चौथी औद्योगिक क्रांति की ओर। प्रधानमंत्री ने उद्योग और व्यवसाय जगत से आने वाले वर्षों में आत्मनिर्भर भारत के लिए अपनी पूरी शक्ति लगाने का किया आह्वान। राज्य में शांतिपूर्ण और निष्पक्ष रूप से Panchayat और शहरी निकाय चुनाव के लिए केंद्रीय अर्धसैनिक बलों और राज्य पुलिस के 8000 से अधिक जवानों की होगी तैनाती। IGP law and order Chuku Apa ने कहा, आपराधिक रिकॉर्ड वाले लोगों पर रखी जा रही है नजर। राज्य में पिछले 24 घंटे में कोविड संक्रमण के आठ नए मामले और 32 रोगी हुए स्वस्थ। राज्य सरकार ने आगामी 4 जनवरी से राज्य भर के विद्यालयों में कक्षा 8, 9 और 11 की पढ़ाई शुरू करने का लिया निर्णय। कोचिंग इंस्टीट्यूट को भी बिना छात्रावास के खोलने की दी जाएगी अनुमति। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारतीय उद्योग की क्षमता और प्रतिबद्धता को दुनिया को दिखाने का यह सही समय है। उन्होंने उद्योग और व्यवसाय जगत का आह्वान किया कि वह आने वाले वर्षों में आत्मनिर्भर भारत के लिए अपनी पूरी शक्ति लगाएं। आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से एसोचेम फाउंडेशन सप्ताह 2020 कार्यक्रम को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि अब विश्व चौथी औद्योगिक क्रांति की ओर तेजी से बढ़ रहा है। प्रधानमंत्री ने कहा कि नई प्रौद्योगिकी के रूप में कई चुनौतियां और उनके समाधान भी आएंगे। श्री मोदी ने कहा कि अब सही ढंग से योजना बनाने और उस पर काम करने का समय है। उन्होंने कहा कि 27 साल बाद भारत अपनी स्वतंत्रता की शताब्दी मनाएगा और ये 27 वर्ष न केवल भारत की वैश्विक भूमिका निर्धारित करेंगे, बल्कि यह भारतीयों के सपनों और समर्पण की भी परीक्षा की घड़ी होगी। श्री मोदी ने इस अवसर पर रतन टाटा को ASSOCHAM enterprise of the century पुरस्कार से सम्मानित किया। प्रधानमंत्री ने कहा कि पिछले 100 वर्षों से एसोचेम और टाटा समूह देश की अर्थव्यवस्था और करोड़ों भारतीयों के जीवन को बेहतर बनाने में लगा हुआ है। एसोचेम की स्थापना 1920 में भारत के सभी क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व करने वाले उद्योग मंडलों द्वारा की गई थी। 400 से अधिक उद्योग मंडल और व्यापार संघ इसके सदस्य हैं।
नई टेक्नोलॉजी के रूप में चैलेंजेस भी आएंगे और अनेक नए सरल सॉल्यूशंस भी आएंगे। और इसलिए आज वो समय है जब हमें प्लान भी करना है और एक्ट भी करना है। हमें हर साल के हर लक्ष्य को नेशन बिल्डिंग के एक लार्जर गोल के साथ जोड़ना है। आज इंडियन इकोनॉमी पर दुनिया को भरोसा है, इसके प्रमाण है। पैंडेमिक के दौरान जब पूरी दुनिया इन्वेस्टमेंट के लिए परेशान है, तब भारत में रिकॉर्ड एफडीआई और पीएफआई आया है। दुनिया का ये कॉन्फिडेंस नए स्तर पर पहुंचे, इसके लिए डोमेस्टिकली भी हमें अपने इन्वेस्टमेंट को कई गुना बढ़ाना है।
राज्य में आगामी 22 दिसंबर को होने वाले Panchayat और शहरी निकाय चुनाव के लिए शांतिपूर्ण और निष्पक्ष मतदान हेतु केंद्रीय अर्धसैनिक बलों और राज्य पुलिस के 8000 से अधिक जवान तैनात किए जाएंगे। राज्य पुलिस मुख्यालय ईटानगर के में कल संवाददाताओं को संबोधित करते हुए IGP law and order Chuku Apa ने कहा कि शांतिपूर्ण चुनाव के लिए आपराधिक रिकॉर्ड वाले लोगों पर नजर रखी जा रही है, हथियार जमा कराए जा रहे हैं और रात के समय पुलिस पेट्रोलिंग बढ़ा दी गई है। श्री आपा ने बताया कि सीआरपीएफ के 9 बटालियन सहित अर्धसैनिक बलों की तैनाती की गई है। उन्होंने कहा कि जारी अधिसूचना के अनुसार राज्य भर में 2268 पोलिंग स्टेशन है और फॉरेस्ट गार्ड के अलावा ईटानगर ट्रैफिक वार्डन की भी चुनाव में ड्यूटी लगाई गई है। इस अवसर पर राजधानी ईटानगर के पुलिस अधीक्षक जिमी चिराम ने बताया कि अब तक पुलिस पेट्रोलिंग के दौरान 400 लीटर शराब, 177 दाव और कई हथियार बरामद किए गए हैं। उन्होंने कहा कि शांतिपूर्ण मतदान सुनिश्चित करने के लिए होलोंगी, बंदरदेवा और गुमतो चेक गेट को मतदान के दौरान 22 दिसंबर को पूरी तरह सील कर दिया जाएगा।
Known criminals, antisocial elements, uh, uh, to the extent of binding them down, deposit of, uh, uh, arms, licensed arms to the police station. Uh, these are the pre-election arrangement. Normal, normal police station, polling stations, uh, 2 police personnel, sensitive 3 police personnel, and for hypersensitive, uh, 4 personnel. Uh, that is the, um, Uh, deployment plan. 9 companies of CRPF, those are in situ, uh, deployment, and, uh, 7,517 police personnel that includes civil police, BN and IRBN personnel. Uh, appeal would be to man, uh, to the people is to maintain the, they maintain peace, uh, and, uh, carry out the election.
We have also created 11 nakas in total, which are, uh, cre-, carrying out checking. Uh, in this checking, Capital Police, I can tell you that, uh, we have, uh, got more than, uh, 400 liters of liquor, various, more than 400 liters, liters of, uh, liquor of various, uh, mix, uh, beer and, uh, whiskey and others.
400 liters. Okay.
Uh, then, uh, <clears throat> few arms also we have recovered, and, uh, in numbers, uh, total of 177, uh, dao we have uh, seized. Then, uh,
Prime Minister Narendra Modi ने कहा है कि सरकार किसानों के साथ हर मुद्दे पर बात करने के लिए तैयार है। कल मध्य प्रदेश के रायसेन में आयोजित किसान महासम्मेलन में श्री मोदी ने किसानों को आश्वासन दिया कि हाल के कृषि सुधारों के विषय में सभी चिंताएं दूर की जाएंगी। प्रधानमंत्री ने इस बात पर बल दिया कि हाल में बनाए गए तीनों कृषि कानून किसानों के लिए बहुत लाभदायक है। प्रधानमंत्री ने लोगों से इस बात पर विचार करने को कहा कि अगर सरकार का इरादा न्यूनतम समर्थन मूल्य प्रणाली को खत्म करने का ही होता तो वह स्वामीनाथन कमेटी की रिपोर्ट पर क्यों अमल करती। प्रधानमंत्री ने कहा कि दूसरा बड़ा झूठ यह है कि मंडियां खत्म हो जाएंगी। उन्होंने भरोसा दिलाया कि देश में कृषि उपज का विपणन करने वाली कोई भी मंडी बंद नहीं की जाएगी। सरकार ने मंडियों के आधुनिकीकरण के लिए 500 करोड़ रुपए अधिक की योजना बनाई है। श्री मोदी ने कहा कि किसानों के साथ अनुबंध करने संबंधी कानून में किसानों के संरक्षण की पूरी छूट है। प्रधानमंत्री ने कहा कि अनुबंध पर खेती में केवल फसलों और उपज का ठेका किया जाता है और जमीन किसान के पास ही रहती है। प्रधानमंत्री ने यह भी आश्वासन दिया कि अगर किसानों के मन में इन सब के बावजूद भी कोई आशंकाएं हैं तो उन्हें दूर किया जाएगा।
कानून में हमने सिर्फ इतना कहा है कि किसान अगर उसको फायदा नजर आता है तो पहले की तरह जाके मंडी में बेचे, और बाहर उसको फायदा होता है तो मंडी के बाहर जाने का उसको हक मिलना चाहिए, उसकी मर्जी को। क्या लोकतंत्र में मेरे किसान भाई को इतना हक नहीं हो सकता है? नए कानून में हमारी सरकार ने फार्मिंग एग्रीमेंट के दौरान किसान को सुरक्षा देने के लिए कानूनी प्रावधान किए। हमने तय किया है कि फार्मिंग एग्रीमेंट में सबसे बड़ा हित अगर देखा जाएगा तो वो उस किसान का देखा जाएगा। हमने कानूनन तय किया है कि किसान से एग्रीमेंट करने वाला अपनी जिम्मेदारी से भाग नहीं पाएगा। अगर किसी को कोई आशंका है तो हम सर झुकाकर किसान भाइयों के सामने हाथ जोड़कर बहुत ही विनम्रता के साथ देश के किसान के हित में उनकी चिंता का निराकरण करने के लिए हर मुद्दे पर बात करने के लिए तैयार हैं। देश का किसान, देश के किसानों का हित हमारे लिए सर्वोच्च प्राथमिकताओं में से एक है।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि देश अपने ऊपर किसी भी तरह के आक्रमण का मुंह तोड़ जवाब देने में सक्षम है। हैदराबाद के पास डुंडीगल में आज वायुसेना अकादमी की पासिंग आउट परेड को संबोधित करते हुए उन्होंने वायुसेना में शामिल होने वाले नए अधिकारियों से कहा कि वे युद्ध की बदलती हुई रणनीतियों और चुनौतियों को लेकर सजग रहे तथा नई तकनीक के प्रयोग में अपने को सक्षम बनाएं। भारत और चीन के बीच हाल के सीमा संघर्ष का उल्लेख करते हुए उन्होंने कहा कि भारत हमेशा से शांतिप्रिय देश रहा है, लेकिन यदि कोई हमारी सीमाओं के साथ छेड़छाड़ करेगा तो उसे माकूल जवाब दिया जाएगा। रक्षा मंत्री ने वायुसेना की सेवाओं की सराहना करते हुए कहा कि सेनाओं के लिए जरूरी वस्तुओं की आपूर्ति में इसने उल्लेखनीय कार्य किया है। इस पासिंग आउट परेड में वायुसेना के संतानवे कैडेटों को कमीशन प्रदान किया गया। तीन विदेशी कैडेटों ने भी सफलतापूर्वक यह प्रशिक्षण कार्यक्रम पूरा किया।
उसका एक गौरवशाली इतिहास रहा है। देश की संप्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा के लिए इंडियन एयरफोर्स ने जरूरत पड़ने पर दुश्मनों के हौसले पस्त करने वाले शौर्य और पराक्रम का परिचय दिया है। 1961 के गोवा मुक्ति संग्राम से लेकर 65 के इंडो पाक वार, 71 के बांग्लादेश मुक्ति संग्राम और लोंगेवाला में आपका प्रदर्शन, 84 के ऑपरेशन मेघदूत, 99 के ऑपरेशन सफेद सागर और हाल ही में बालाकोट के कुछ ऐसे अध्याय हैं जो न केवल वायुसेना के बल्कि हमारे देश के इतिहास के गोल्डन चैप्टर्स माने जाएंगे। अब तो भारत आतंकवादियों के खिलाफ देश के भीतर ही नहीं बल्कि सीमा पर ही, सीमा पार जाकर भी प्रभावी कार्रवाई कर रहा है। बालाकोट।
राज्य सरकार ने आगामी 4 जनवरी से राज्य भर के विद्यालयों में कक्षा 8, 9 और 11 की पढ़ाई शुरू करने का निर्णय लिया है। हालाँकि जारी अधिसूचना के अनुसार सरकार के अगले आदेश तक आवासीय विद्यालय और छात्रावास बंद रहेंगे। सभी जिलों के उपायुक्त, शिक्षा विभाग और स्वास्थ्य विभाग के साथ समन्वय स्थापित कर स्कूलों में छात्रों के स्वास्थ्य और कोविड एसओपी का पालन सुनिश्चित करने के लिए आवश्यक कदम उठाएँगे। प्रदेश के कोचिंग इंस्टीट्यूट को भी दिशा निर्देशों का पालन करते हुए बिना छात्रावास के खोलने की अनुमति दी गई है। राज्य में पिछले 24 घंटे में कोविड संक्रमण के 8 नए मामले दर्ज किए गए हैं और 32 रोगी स्वस्थ हुए हैं। राज्य में कोविड के सक्रिय मामलों की संख्या घटकर 234 हो गई है और अब तक 16,322 कोरोना रोगी स्वस्थ हो चुके हैं। राज्य स्वास्थ्य सेवा निदेशालय के अनुसार गुरुवार को दर्ज किए गए नए मामलों में लोअर दिबांग वैली और ईस्ट सियांग से तीन-तीन मामले, चांगलांग और नामसाई से एक-एक मामले शामिल है। प्रदेश में कोविड रिकवरी दर अट्ठानवे दशमलव दो छह प्रतिशत हो गई है और कल राज्य भर से जांच के लिए 513 सैंपल लिए गए। देश में कोविड 19 से ठीक होने वालों की दर बेहतर होकर पंचानवे दशमलव चार छह प्रतिशत हो गई है। पिछले 24 घंटों में उनतीस हजार से अधिक कोविड मरीज संक्रमण मुक्त हुए हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि देश में कोरोना संक्रमण से अब तक पंचानवे लाख पचास हजार से अधिक लोग ठीक हो चुके हैं और इस समय कोविड संक्रमण के देश में लगभग तीन लाख आठ हजार मामले हैं। पिछले 24 घंटों में संक्रमण के पैंतालीस हजार एक सौ तिरपन नए मामले सामने आए और इन्हें मिलाकर देश में कोरोना संक्रमण के कुल मामलों की संख्या 1 करोड़ को पार कर गई है। पिछले 24 घंटों में संक्रमण से हुई तीन सौ सैंतालीस मौत को मिलाकर अब तक इस महामारी से एक लाख पैंतालीस हजार से अधिक लोगों की जान जा चुकी है। उप मुख्यमंत्री चाउना मैन ने कल नामसाई जिले के चौखाम में मोरा टेंगा माइक्रो इरिगेशन प्रोजेक्ट का निरीक्षण किया। वर्ष 1981 में निर्मित इस सिंचाई परियोजना से करीब 1200 हेक्टेयर भूमि की सिंचाई होती है। नामसाई जिले के जल संसाधन विभाग ने प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के तहत इस क्षतिग्रस्त इरिगेशन चैनल की मरम्मत का प्रस्ताव जमा किया है। श्री चाउना मैन ने चौखाम में बन रहे मल्टीपर्पज कम्युनिटी हॉल का भी जायजा लिया। इस हॉल में 3 बैडमिंटन कोर्ट होगा। उप मुख्यमंत्री ने कहा कि इससे क्षेत्र के युवाओं को सकारात्मक कार्यों के लिए प्रोत्साहित किया जा सकेगा। पापुमपारे जिले के दोईमुख में डिक्रोंग नदी और इसके आसपास स्वच्छता अभियान चलाया गया। Youth for clean Arunachal Doimukh के युवाओं और Friday for future Arunachal Pradesh द्वारा क्लीन डिक्रोंग स्टे एनलाइटेंड की थीम पर यह स्वच्छता जागरूकता अभियान चलाया गया। इस अवसर पर यूथ फॉर क्लीन अरुणाचल के अध्यक्ष एस डी लोडा और समाज सेवी जारजुम एते ने राज्य की नदियों की स्वच्छ रखने और उन्हें रिवाइव करने के लिए सरकार से प्रभावी नीति बनाने की अपील की।
River, uh, river bed as a resource, as a social space, या हमारा अपना जो ट्रेडिशनल जो एनवायरनमेंट हिसाब से भी, तो इस इसका पोल्यूशन को लेके आज अगर हम लोग चेत जाता है, कॉन्शियस हो जाता है, तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि बहुत पुराना मतलब बहुत जमा हो जाने का बाद अभी जैसे यूपी में गंगा क्लीनिंग के लिए भी इतना क्रोर्स भारत सरकार और स्पेशल हमारे प्रधानमंत्री जी।
Arunachal Samachar के आज के अंक में इतना ही। जाने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि कोविड 19 के दिशा निर्देशों का पालन करें, हमेशा मास्क लगाएं, बार-बार हाथ धोएं और सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों को मानें। हम कल फिर हाजिर होंगे अरुणाचल और देश दुनिया की खबरों के साथ। चलते चलते आपको बता दें, आप Arunachal Samachar हमारे YouTube channel DD news Arunachal पर भी देख सकते हैं। देखते रहिए अरुण प्रभा। नमस्कार।